Hey guys, welcome back to my YouTube channel. मैं आज आपको बताने वाला हूं कि Hairtransplant के टाइम जब आपको इतने सारे होल्स होते हैं, आपके ग्राफ्ट निकाले जाते हैं, जिस जगह पर ग्राफ्ट लगाए जाते हैं तो उस जगह पर इतने ज़्यादा होल्स होने के बाद फिर आपकी स्किन नॉर्मल होती है कि नहीं होती है, तो ये सारी चीज़ें आज हम क्लियर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को हमेशा ऐसी ही वीडियो मिलती रहें। तो आज बात करने वाले हैं Hairtransplant में इतने होल्स के बारे में। आप, आपके अंदर ये ज़रूर क्वेश्चन आया होगा तो उस क्वेश्चन को भी हम क्लियर कर दे कर देते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि मेरी मतलब अभी हेयर की कंडीशन कितनी अच्छी हो चुकी है, कितने अच्छे बाल हो चुके हैं। और इसके साथ में मैं आपको लगातार हम अपना result भी शेयर करता हूँ। मैंने किस क्लिनिक से कराया है, तो मैंने hair free hair grow clinic Bhopal से कराया है। डॉक्टर अंकित जैन ने मेरा ट्रांसप्लांट किया है। इसके साथ ही तो मैं आज आपको बताता हूँ कि इतने सारे होल्स होते हैं। सबसे पहले आप देखिए कि ग्राफ्ट जब निकाले जाते हैं तो उनकी कंडीशन देखिए कि यहाँ से ये ग्राफ्ट निकाले जा रहे हैं और इसके बाद इस जगह पर इतने ज़्यादा होल्स हो रहे हैं, होल्स किए जा रहे हैं। और होल्स होने के बाद फिर यहाँ से ये ग्राफ्ट निकाल कर फिर ये उस जगह पर लगाए जाते हैं जिसे जहाँ पर हमें रिक्वायरमेंट होती है, जहाँ पर ग्राफ्ट की ज़रूरत होती है, उस जगह पर ग्राफ्ट लगा दिए जाते हैं। अब इत, इतना सब होता है ये तो आपको पता ही है, और आप Hairtransplant का देख रहे हैं तो लगभग आप जानते ही होंगे Hairtransplant के बारे में। अब मुझे बताना ये है कि Hairtransplant के बाद फिर कितने दिन तक आपकी स्किन कैसी नॉर्मल रहेगी कि नहीं रहेगी। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ डोनर एरिया, इस एरिया से ग्राफ्ट को निकाला जाता है। तो यहाँ की जो हेयर की कंडीशन, यहाँ पे जो स्किन की कंडीशन है, तो उसको मुझे बताना है कि लगभग ये समझ लो कि सात आठ दिन तक तो पेन रहेगा। सबसे पहले दर्द रहेगा, धीरे धीरे करके वो दर्द जाएगा, मतलब ऐसा नहीं रहेगा कि बहुत ज़्यादा दर्द, बस उस जगह पर दर्द रहेगा थोड़ा थोड़ा कि हाँ इस जगह से ग्राफ्ट निकाले गए हैं। इसके बाद क्या होगा कि जो आपका डोनर एरिया है उस एरिया में लगभग आठ से दिन तक तो ये कंडीशन हो जाती है। फिर उसके बाद पंद्रह से बीस पच्चीस दिन तक तो क्या है कि आपको लगातार थोड़ा थोड़ा ईचिंग होती रहेगी। इसके लिए वो एक लिक्विड देते हैं, उस लिक्विड को आप लगाओगे तो वैसे ही आपकी ईचिंग ख़त्म हो जाएगी। तो लगभग एक से डेढ़ महीना इसको कवर होने में लग जाता है। आपकी पहले जैसी स्किन कब लगेगी तो लगभग ये समझ लो कि डेढ़ महीने में लगेगी। इसके अलावा जैसे मेरी स्किन थी तो मेरी जल्दी रिकवर हुई या एक एवरेज टाइम में रिकवर हुई, तो ऐसी ही आपकी स्किन कैसी है तो उस पर भी डिपेंड होती है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ग्राफ्ट जैसे जिस जगह पर ग्राफ्ट लगाने हैं, लगाए हैं मतलब मेरे लिए, तो उस जगह की कंडीशन कब तक आपकी स्किन नॉर्मल नहीं रहेगी। तो जैसे मेरा फर्स्ट हेड वॉश हुआ था, उस हेड वॉश में पता है क्या हुआ था, मैंने उस जगह पर टच किया तो मुझे तो बिल्कुल ऐसा पता भी नहीं चल रहा कि यहाँ पर मेरी मतलब कुछ है कि नहीं, मतलब ऐसा लग रहा किसी और के सर पर टच कर रहे हैं। तो इस टाइप से ऐसी कंडीशन हो रही थी, तो मैंने वो भी बता दिया आपको। और फिर जैसे जैसे ये आपका टाइम निकलेगा तो लगभग एक से दो महीने लगेंगे, दो महीने में ही आपको नॉर्मल लगेगा। उसके पहले तो आपको ऐसा लगेगा कि इस जगह पर अभी आ, कुछ मतलब इतना पूरा एरिया ऐसे जितना पूरा सर्कल करके ऐसे पकड़े हुए है कोई, मतलब ऐसे बहुत ज़्यादा रगड़ टाइप से बहुत ज़्यादा कड़क कड़क सा दिखेगा, मतलब ऐसा फील होता है, मुझे भी हुआ था। इसके अलावा आपकी जैसे अभी मेरी कंडीशन क्या है, अभी जैसे मुझे आज छः महीने हो चुके हैं, तो अभी कंडीशन बिल्कुल ऐसी नॉर्मल है, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब मुझे इतना भी फील नहीं हो रहा कि मैंने इस जगह पर कुछ कराया है। बस ग्राफ्ट निकलते हैं तो थोड़ा थोड़ा कभी कभी ईचिंग कौन वाली होती है, वो जैसे बाल जब आपके झड़ते होंगे उस टाइम पे थोड़ा थोड़ा खुजली टाइप की होती थी, बस वैसी ही होती है और कुछ नहीं है। तो आप लोगों को मैं इस नॉलेज को लेके आया था। और एक लास्ट में भी यही बोलूँगा कि आपको यदि क्वेश्चन रहेगा कि Hairtransplant के बाद आपकी स्किन क्या वैसी रहेगी, तो हाँ आपकी वैसी रहेगी। बस वन परसेंट यदि आपको ऐसा लगे कि हाँ कुछ फ़र्क पड़ा है, फ़र्क वो क्या है देखने में लगेगा। यदि उसकी जगह की सेंसिटिविटी जैसे टच करने वाली सेंसिटिविटी होती तो बस वो उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ना पड़ेगा। तो मुझे मतलब ये सारी चीज़ें आपको बतानी थी, शेयर करनी थी, तो मुझे अचानक आइडिया आया तो वो दिमाग में आया, तो मुझे लगा कि आप लोगों को शेयर करना चाहिए। आप लोग लगातार मेरी जर्नी इतने टाइम से देख रहे हैं तो आपका ये पूरा क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है इस चीज़ में, ठीक है। तो लगातार ऐसी ही वीडियोज़ मिलती रहेंगी। Thank you, bye bye.